आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone, let's start the question. तो आज का हमारा क्वेश्चन है, सेम ने 480 रुपए प्रति दर्जन की दर से 20 दर्जन खिलौने खरीदे, उनमें से प्रत्येक को 42 रुपए की दर से बेच दिया, ठीक, उसको लाभ प्रतिशत कितना था? तो हम लोग देखते हैं इस क्वेश्चन को बेसिकली सिंपल वे से। चार सौ अस्सी रुपए में एक दर्जन, मतलब वन बंडल बराबर कितना होता है, एक बंडल में ट्वेल्व थिंग्स, ठीक। तो उसने किया क्या, ट्वेल्व थिंग्स को बेच दिया, या ट्वेल्व टॉयज, इसको टॉयज भी कर सकते हो, बेचा कितने में, चार सौ अस्सी रुपए में, चार सौ अस्सी रुपए में। तो एक टॉयज का उसका कास्ट प्राइस कितना होगा, एक टॉयज का कास्ट प्राइस हो जाएगा चार सौ अस्सी बटे बारह, तो ये आ जाएगा चालीस रुपए, ठीक है। अब क्या है, हमें इसी तरह कितना करते हैं, बीस दर्जन, तो टोटल कास्ट प्राइस हम लोग को निकालना पड़ेगा। तो टोटल कास्ट प्राइस निकाल लेते हैं। Total cost price equal to कितना, बीस दर्जन तो ट्वेंटी, एक दर्जन बराबर बारह बंडल इंटू एक थिंग्स का मूल्य हम लोग निकाल लिया है फोर्टी। अब इसे सॉल्व करने पे हमें कितना मिल जाएगा, नौ हजार छह सौ रुपए, ठीक। इसी तरह से अब हमें क्या निकालना है, सेलिंग प्राइस। सेलिंग प्राइस इसमें बोला फोर्टी टू रुपए पर, हर एक सामान फोर्टी टू रुपए का बिका है। तो आइए हम लोग पहले फिर उसके बाद सेलिंग प्राइस निकाल लेते हैं। तो selling price, total selling price equal to बीस दर्जन ही होगा, बीस इंटू बारह, और कितने में बेचा है, बयालीस रुपए की दर से बेचा है। तो इसे सॉल्व करने पे कितना आ जाएगा हमारा, आ जाएगा दस हजार अस्सी रुपए, ठीक है। ये आ गए सेलिंग प्राइस। तो अब हमें प्रॉफिट होगा, क्योंकि यहाँ पे देखिए आप जो कास्ट प्राइस है और सेलिंग प्राइस है, तो सेलिंग प्राइस ज्यादा है कास्ट प्राइस से, तो ऑब्वियसली प्रॉफिट होगा। तो हमें प्रॉफिट परसेंट ही पता करना है। तो प्रॉफिट परसेंट क्या होता है, प्रॉफिट परसेंट होता है selling price minus cost price by cost price. ये आपको याद रखना है कि जो भी चाहे लाभ परसेंट मतलब प्रॉफिट हो या लॉस हो, दोनों टाइम में हमें कास्ट प्राइस पे ही पता करना होता है। तो आइए हम लोग वैल्यू पुट करते हैं अब। तो हमें पता है सेलिंग प्राइस कितना था, दस हजार अस्सी, और कास्ट प्राइस कितना था, नौ हजार छह सौ, और ये कितना था कास्ट प्राइस नौ हजार छह सौ।
इंटू हंड्रेड। तो इसे देखा जाए तो कितना आ जाएगा? 480 डिवाइड बाई छियानवे सौ गुणे सौ। तो अब इसे हम लोग सॉल्व करेंगे तो मिल जाएगा हमें फाइव परसेंट। तो इससे हमें पता चलता है कि हमारा लाभ परसेंट कितना आ गया, मतलब प्रॉफिट कितना आ गया, फाइव परसेंट। तो लाभ percent equals to five percent. आइए ऑप्शन में देखते हैं। ऑप्शंस में सिक्स परसेंट नहीं होगा, फोर परसेंट नहीं होगा, five percent. That's a correct answer. तो C answer is a correct answer. Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।